Hi friends, welcome again on CA Nitin Gupta classes. तो आज रक्षाबंधन है, सबको सबसे पहले तो रक्षाबंधन की बहुत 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 शुभकामनाएं। तो जो मेरे अंदर छोटा सा कवि है, उस कवि ने एक छोटी सी कविता लिखी है सब बहनों के लिए, तो डेडिकेटेड टू ऑल बहन लोग। आहा, एक छोटी सी चीज पूछना चाहूंगा कि बहुत सारे लोग शायद ये सोचते हैं, इवन बोल भी देते हैं, चाहे मजाक में सही, कि रक्षाबंधन आ रही है, खर्चा होगा, बहन कुछ लेगी ये। अरे भैया, बहन कुछ लेने नहीं आई, वो तो देने आई है। जो आपकी बलाएं ले ले, क्या दोगे उसे? पांच सौ रुपए, हजार रुपए, दो हजार रुपए, पांच हजार रुपए, जो बलाएं ले ले। आहा, तो इतनी हैसियत नहीं कि लौटा सको उसे कुछ। तो बस कुछ एक कवि ने कुछ सोचा है, कुछ महसूस किया है, तो उन्हें शब्दों में लिखने की कोशिश की है। तो डेडिकेटेड टू ऑल सिस्टर्स। और भाइयों से बस इतने सा मैं कहना चाहूंगा कि मजाक में भी ये मत कहना कि कुछ लेने आई है। आहा, चलो देखते हैं कि मेरे अंदर जो कवि है वो क्या सोचता है फटाफट से। तो रक्षाबंधन, अजीब ये वादा है, उससे भी अजीब ये बंधन का इरादा है। भाई हमने तो यही सुना है कि बहन राखी बांधती है तो इसका मतलब भाई को वचनबद्ध है कि वो रक्षा करेगा, लेकिन मैंने तो ये देखा है कि हर पल पल उसी ने रक्षा की है, वही सारी बलैयां लेके चली जाती है। ओहो, तो ये अजीब है, अजीब ये वादा है, उससे भी अजीब ये बंधन का इरादा है। क्या कहूं कैसे कहूं, क्या कहूं कैसे कहूं, दुनिया को लगा कि बहन ने भाई से कुछ मांगा है, कि बहन ने भाई से कुछ मांगा है, उनको कैसे समझाऊं, ये बहनों का गणित कैसे बताऊं, जिन्होंने सबको बहुत बुद्धू बनाया है। फिर भी कोशिश, फिर भी कोशिश थोड़ी सी करता हूं, अल्प है ज्ञान मेरा, अल्प है ज्ञान मेरा, त्रुटि हो जाए, अगर त्रुटि हो जाए तो क्षमा कर देना ओ बहना मेरी, क्षमा कर देना ओ बहना मेरी, जो वादा तूने आज तक निभाया है, मुस्कुरा के हर गलती को मेरी छुपाया है, तो क्षमा भी कर देना, तो क्षमा कर देना ओ बहना मेरी, जो वादा तूने आज तक निभाया है, मुस्कुरा के हर गलती को मेरी तूने आज तक छुपाया है। राखी तू लाई, राखी तू लाई, बनके खुशी तू आई, दिल में उमंग सी जगाई, जोशीला तेरा एहसास है, लोग कहते हैं आज रक्षाबंधन का त्योहार है। आरती तूने की, तिलक तूने लगाया, आरती तूने की, तिलक तूने लगाया, एक मामूली से इंसान को पूजनीय तूने बनाया। लोग कहते हैं आज रक्षाबंधन का त्योहार है। बलैया तूने ली, बलैया तूने ली, रक्षा कवच भी बंधाया है, खुशियों के लिए मुंह मीठा तक कराया है कि ऐसी मिठास घुली रहे जीवन में मेरे। तो बलैया तूने ली, रक्षा कवच भी तूने बंधाया है कि कोई बुरी नजर ना लगे, खुशियों के लिए मुंह मीठा तक कराया है। लोग कहते हैं आज रक्षाबंधन का त्योहार आया है। हर दुख तूने ले लिया, बलैया ली ना, हर दुख तूने ले लिया, खुशियों का उपहार सजाया है। फिर क्यों कहते हैं लोग कि बहन ने कुछ लेने का मन बनाया है? लोग कहते हैं आज रक्षाबंधन का त्योहार आया है। मुझे तो लगता है, मुझे तो लगता है हर रूप में, हर रूप में रक्षा का वादन तूने ही निभाया है। कभी मां, कभी बहन, कभी पत्नी, कभी बेटी, कभी मां, कभी बहन, कभी पत्नी, कभी बेटी, हर रूप में नारी ने तो, हर रूप में नारी ने तो हर पुरुष पे एक कर्ज सा चढ़ाया है। फिर क्यों कहते हैं लोग कि रक्षाबंधन का त्योहार आया है, बहन ने कुछ लेने का मन बनाया है। वाहरी रीत, वाहरी रीत, अजीब तेरा इंसाफ है, जिसने लुटा दिया सब कुछ, जिसने लुटा दिया सब कुछ, उसी को भिक्षु बताया है। लोग कहते हैं आज रक्षाबंधन का फिर त्योहार आया है, बहन ने कुछ लेने का मन बनाया है। हर रूप में, हर रूप में नारी से बहुत कुछ पाया है। औकात, औकात नहीं मेरी कि क्षण भर भी लौटा सकूं, औकात नहीं मेरी कि क्षण भर भी लौटा सकूं, बस इतना कहता हूं, बस इतना कहता हूं, हाथ जोड़, इतना कहता हूं हाथ जोड़, सर को झुका, अपनी बलैया उतरवाने, तेरा भाई आज फिर भिक्षुक बनके आया है, तेरा भाई आज फिर भिक्षा लेने आया है। हां मैं कहता हूं आज, हां मैं कहता हूं आज बंधन का त्योहार आया है, बहन ने रक्षा का त्योहार मनाया है। सभी भाई खुश हो जाओ, सभी भाई खुश हो जाओ, तुम्हारी बलैया लेके, तुम्हारी बलैया लेके खुशियों का तोहफा देने का दृढ़ निश्चय बहन ने बनाया है। हाँ, आज फिर रक्षाबंधन का त्योहार आया है। हाँ, आज फिर रक्षाबंधन का त्योहार आया है। हैप्पी रक्षाबंधन दीदी जी। तो ये मैंने एक छोटी सी कविता समप्रेम भेंट सभी बहनों को समर्पित की, व्हाट्सएप की, ये व्हाट्सएप की ही पीडीएफ है। एहसास से ज्यादा, एहसास से ज्यादा कुछ दे नहीं सकता, नारी का कर्ज किसी रूप में उतर नहीं सकता। तारीफ क्या करूं, तारीफ क्या करूं नारित्व की, कि अल्प मेरा ज्ञान है, महिमा तेरी, मतलब नारित्व, नारी की महिमा तेरी इतनी की झुकता ये सर सजदे में बारंबार है। खुशियां मनाओ भाइयों, खुशियां मनाओ भाइयों, आज रक्षाबंधन का त्योहार आया है। आहा। तो ये एक भाई जिसके अंदर छोटा सा कवि है, उसने समप्रेम भेंट दी अपनी बहनों को। और भाइयों से सिर्फ इतना कहूंगा कि मतलब झूठ मूठ भी, मजाक में भी ये मत बोलो ना सोचो कि कुछ लेने आई है, नहीं, कुछ देने आई है। खुश हो जाओ। आहा। तो हाँ, आज फिर रक्षाबंधन का त्योहार आया है, तो हैप्पी रक्षाबंधन टू ऑल। आपको कविता कैसी लगी जरूर बताओ और थोड़ी सोच बदलो। आहा। और बहुत जल्दी एक चीज लेके आऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट मैं समझता हूं होनी चाहिए कि क्या वैल्यू है नारी की हिंदुस्तान में, पहले से चली आ रही, और अगर कुछ कुरीतियां हैं तो उन्होंने कब जन्म लिया और क्यों लिया, पता होना बहुत जरूरी है। चलो जी, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, happy Rakshabandhan to all. आहा।